नमस्ते दोस्तों, मैं अनुपम, आप सबका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। आज हम खोया के गुलाब जामुन बनाएँगे, वो भी परफेक्ट मेजरमेंट के साथ। ये बिल्कुल फेल नहीं होंगे, आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा इस तरह से। उसके लिए सबसे पहले एक कढ़ाई या फिर पैन ले लेना है, उसमें चीनी डाल देना एक कटोरी और एक कटोरी पानी डाल देना है। जितनी चीनी लेना उतना ही पानी लेना है, इससे परफेक्ट चाशनी बनती है। अब एक इलायची खोल के डाल देना और थोड़े से गुलाब की पत्तियाँ डाल देना है। इससे बहुत अच्छी चाशनी बनती है और टेस्ट बढ़ जाता है। इसमें गुलाब जल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब इसको पाँच मिनट पका लेना है। पाँच मिनट में ही चाशनी बन के तैयार हो जाती है, उससे ज़्यादा नहीं पकाना है। ज़्यादा पानी डाल देंगे तो बहुत ज़्यादा देर पकाना पड़ता है, उससे टाइम भी वेस्ट होता है और गैस भी ज़्यादा लगती है। देखिए चिपचिपी चाशनी तैयार हो चुकी है। अब इसको ढक के रख देना है। अब गुलाब जामुन की तैयारी कर लेते हैं। उसके लिए एक बड़ा बर्तन ले लेना है। हमने 200 ग्राम खोया ले लिया है और अच्छे से इस तरह से मैश कर लेना है। अच्छे से मैश कर लेना है। अगर बहुत ज़्यादा गुलथियाँ हैं तो सिलबट्टे पे पीस सकते हैं। इससे बहुत टेस्टी गुलाब जामुन बनते हैं और बहुत फूले फूले बनते हैं, बढ़िया से बनते हैं, फटते बिल्कुल नहीं हैं। अब इसमें मैदा डाल देना है। ये 50 ग्राम मैदा है, थोड़ा सा कम ही लिया है, बाद में डाल देंगे थोड़ा सा। और जितना सोडा लेना उससे थोड़ा सा ही ज़्यादा बेकिंग पाउडर लेना है। सोडा कम लेना है, बेकिंग पाउडर ज़्यादा लेना है, तभी परफेक्ट रसगुल्ले बनते हैं। अच्छे से मैश कर लेना है। देखिए हाथ से बढ़िया से रगड़ रगड़ के मैश कर देना है, तभी अच्छे से मिक्स हो जाता है सारी चीज़ें। अब पानी डाल के अच्छे से गूँथ लेना है। जितना अच्छा मैश करेंगे उतने बढ़िया से गुलाब जामुन बनेंगे। पानी की जगह पे दूध भी डाल सकते हैं। जो थोड़ा सा आटा बचा था उसको भी डाल दिया है। इस बार हमने गेहूं का आटा डाला है। गेहूं के आटे से इतना टेस्टी नहीं लगते हैं। हमने पहली बार ही ट्राई किया, लेकिन ज़्यादा टेस्ट अच्छा नहीं लगता है। मैदा से बनाएं, जब भी बनाएं गुलाब जामुन मैदा से बनाएं, उससे टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। इसमें गेहूं के आटे की खुशबू आती है, चाहे जितनी देर पका लें वो खुशबू रह ही जाती है। इसलिए मैदा से जब बनाएं, जब भी बनाएं मैदा से बनाएं। अब अच्छे से मैश कर लिया है। अब बढ़िया से चिकना करके गुलाब जामुन बना लेना है। अपने हिसाब से बना सकते हैं बड़े छोटे। इस बार हम थोड़ा सा लंबे आकार में बना रहे हैं। एक देखने में बहुत अच्छे लगते हैं, खाने में भी टेस्ट बढ़ जाता है। देखिए इस तरह से बना लेना है। बहुत आसानी से बन जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। सारे गुलाब जामुन बना के तैयार कर लिया है। अब इनको तल लेना है और धीमी आंच में ही तलना है। घी में भी तल सकते हैं या फिर रिफाइंड तेल में भी तल सकते हैं। जितने एक बार आए उतने ही डालना है, क्योंकि ये फूलेंगे।
अब थोड़ा सा हिला देना है, बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है। ये अपने आप से सेप पकड़ लेते हैं और अच्छे से फूलने लगते हैं। देखिए बढ़िया सा फूलने लगे हैं। अब हल्के हाथ से चलाना है, जिससे कलर बढ़िया से आ जाता है, चारों तरफ से अच्छे से पक जाते हैं। देखिए कितना अच्छा कलर आने लगा है और कितने अच्छे से तेल में ही फूल चुके हैं। समझ सकते हैं कि तेल में इतने अच्छे से फूल गए तो चाशनी में बहुत अच्छे से फूलेंगे, अंदर तक चाशनी पिएंगे ये। और बनाना बहुत आसान है, जिस तरह से हमने बनाया उस तरह से बनाएंगे तो एकदम परफेक्ट बनेंगे और चाशनी भी वेस्ट नहीं होगी। एक बार इस तरह से परफेक्ट मेजरमेंट के साथ ज़रूर बनाइएगा। अगर 200 ग्राम खोया है तो 50 ग्राम मैदा डालिए, तभी परफेक्ट बनेंगे। और उसी हिसाब से बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डालना है। हमेशा जब भी बेकिंग पाउडर डालें ज़्यादा डालें और बेकिंग सोडा बिल्कुल थोड़ा डालें, तभी परफेक्ट फूलते हैं और फटते भी नहीं हैं। जैसे दो चुटकी हमने बेकिंग सोडा लिया है तो चार चुटकी बेकिंग पाउडर लेना है, तभी परफेक्ट फूलेंगे। अगर पहली बार गुलाब जामुन बना रहे हैं तो एक छोटा सा गुलाब जामुन बना के तेल में तल लीजिए और उसको चाशनी में डाल दीजिए। दस मिनट में चेक करिए, अगर वो अच्छे से फूल गया है तब फिर बनाइए, अगर नहीं फूला है तो थोड़ा सा बेकिंग पाउडर मिला लीजिए और अच्छे से आटे में मिक्स कर लीजिए। और बेकिंग सोडा बिल्कुल नहीं डालना है बाद में, नहीं तो उससे टेस्ट भी अच्छा नहीं लगता है। बेकिंग पाउडर डालिए, अगर नहीं फूल हैं तो बेकिंग पाउडर डालिए, उससे टेस्ट ख़राब नहीं होगा। थोड़ा सा ज़्यादा भी हो जाएगा तब भी टेस्ट नहीं ख़राब होता है, क्योंकि बेकिंग पाउडर थोड़ा सा नमकीन होता है जो टेस्ट बदल देता है। अब गरम चाशनी में डाल देना है गुलाब जामुन। अगर चाशनी नहीं गरम हो तो उसको गरम कर लेना है, तभी अच्छे से फूलेंगे। और ढक देना है और तुरंत निकालना है तेल से, तुरंत डालना है चाशनी में, उनको रखना नहीं। अगर रख देंगे तो फिर नहीं फूलेंगे, इसलिए गरम गरम ही डाल देना है और गरम चाशनी में डालना है और तुरंत ढक देना है। देखिए फूल चुके हैं अच्छे से, दो घंटे में ही बहुत अच्छे से फूल गए हैं। अगर जो भी गुलाब जामुन फूलना होता है वो दस मिनट में ही अच्छे से रस पी लेता है। अगर नहीं फूलना होता है तो उसको दो दिन भी रखिए तब भी नहीं वो रस पिएगा। इसलिए पहले से ही देख के बनाइए, तभी अच्छे बनेंगे। देखिए कितने अच्छे से फूल चुके हैं और कितने रसीले बने हैं और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी हैं। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा।